जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हमारी History की टॉप 1000 क्वेश्चन की सीरीज चली हुई है, जिसमें से हमने 420 क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं चार पार्टों के अंदर। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो हमने आपके लिए प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है History के नाम से, वहां पर जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट 100 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं आपके History के मोस्ट इंपॉर्टेंट। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आपने अभी तक C I S F H C M, C C R A S, L D C, D triple S B junior clerk के मॉक टेस्ट बाई नहीं किए हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine seven two eight two seven five seven double five, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ठीक है, जैसे ही आप संपर्क करोगे हम आपको पूरा प्रोसेस बता देंगे कैसे आपको ये मॉक टेस्ट बाई करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 421, निम्नलिखित में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? ये क्वेश्चन आपका बिहार पीसीएस के एग्जाम में 2020 में ही पूछा गया था। तो गांधी जी ने पढ़ाई की थी श्यामलदास कॉलेज भावनगर के अंदर। नेक्स्ट, जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई थी? तो इनको उपाधि दी गई थी लोकनायक की। नेक्स्ट, किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई थी जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन नहीं था? तो ये था आपका 1935 का अधिनियम। नेक्स्ट, दांडी यात्रा कितने दिन चली थी? तो ये चली थी 24 दिन। Very very important question. Next, प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता कौन है? तो ये है राम प्रसाद बिस्मिल। नेक्स्ट, इनमें से 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में पेश हुए वकील कौन थे? तो ये थे भूलाभाई देसाई। नेक्स्ट, मैडम कामा ने भारत के तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो ये फहराया था स्टुटगार्ट के अंदर। ये क्वेश्चन आपका एनटीपीसी में पूछा गया था। नेक्स्ट, चंपारण में इंडिगो के किसानों की दशा की ओर गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया था? तो ये किया था राजकुमार शुक्ल ने। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था? तो ये था चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस हड़प्पा नगर में जुते हुए खेतों के निशान मिले हैं? तो ये मिले हैं कालीबंगा राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट, त्रिरत्न या तीन रत्न बोल सकते हैं, जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया, निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये है जैन धर्म से। नेक्स्ट, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लोह की नीति अपनाई थी? ये क्वेश्चन आपका हरियाणा पटवारी के एग्जाम में पूछा गया था और बिहार पीसीएस के एग्जाम में पूछा गया था। तो ये अपनाई थी बलबन ने। नेक्स्ट, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? तो ये था चोल साम्राज्य। नेक्स्ट, प्राचीनकारी जिसको पेट्रा डूरा बोलते हैं, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो यह है दीवारों में अर्धकीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना, इसको क्या बोलते हैं? Petra dura. नेक्स्ट, किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए थे? तो ये बनवाए थे जहांगीर ने। नेक्स्ट, बंगाल में द्वैध शासन आ जाए या द्विशासन प्रणाली आ जाए, किसके द्वारा लागू की गई थी? तो ये की गई थी रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया था? तो ये किया था भारत परिषद अधिनियम 1909 ने। नेक्स्ट, 1831 में बुधो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो ये हुआ था आपका सिंहभूम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार सौ उनतालीस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था कुंवर सिंह ने। नेक्स्ट, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को बख्शीश के रूप में क्या दिया था? तो ये दिए थे 500 युद्धक हाथी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 441, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? चलिए आपको बताना है इनमें से कौन कौन से कथन सही हैं। फर्स्ट आपका आता है कल्हण का ग्रंथ राजतरंगिणी संस्कृत में है, तो ये बिल्कुल राइट कथन है। दूसरा, इब्न बतूता को दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया था, ये भी आपका राइट स्टेटमेंट है। तीसरा दिया गया है अब्दुल हमीद लाहौरी का पादशाहनामा शाहजहां के शासन के बारे में बताता है, तो ये भी बिल्कुल राइट है। फोर्थ आपका अमीर खुसरो सितार का आविष्कारक थे, तो ये थे, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका फिफ्थ, हमीदा बानो बेगम ने हुमायूं नामा लिखा था, ये आपकी गलत स्टेटमेंट है, हुमायूं नामा लिखा था गुलबदन बेगम ने। तो first second third fourth statement आपकी बिल्कुल राइट है, तो इसके अंदर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर फोर्टी टू पर। किसने भारत में सूफी के चिश्ती संप्रदाय की स्थापना की थी? तो ये की थी मोइनुद्दीन चिश्ती ने। नेक्स्ट, शिवाजी के शासन तंत्र में विदेशी मंत्री खालिस्तान के नाम से जाने जाते थे, तो इनको जाना जाता था सुमंत के नाम से। नेक्स्ट, किसकी सहायता से हैदर अली ने 1755 में डिंडीगुल में एक आधुनिक शवागार की स्थापना की थी? तो ये की थी फ्रेंच विशेषज्ञ की सहायता से। नेक्स्ट, पुर्तगालियों की प्रथम फैक्ट्री भारत में कहाँ स्थापित की गई थी? तो ये की गई थी कालीकट में। नेक्स्ट, मद्रास में रैयतवाड़ी पद्धति को किसने प्रारंभ किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये किया था थॉमस मुनरो ने। नेक्स्ट, किसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन की घटना का प्रारंभ धर्म के संघर्ष के रूप में हुआ था और उस घटना का अंत स्वतंत्रता संग्राम के रूप में हुआ? तो ये कहा था डॉक्टर एस एन सेन ने। नेक्स्ट, किस वर्ष में एक भारतीय महिला एक भारतीय महिला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी? तो साल 1925 में सरोजिनी नायडू को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। यहाँ पर ईयर पूछा गया है तो 1925 आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित अंग्रेज शासकों में से <clears throat> में से समाचार पत्रों पर प्रतिबंध समाप्त करने का श्रेय किसे मिलता है? तो ये मिलता है वारेन हेस्टिंग्स को। नेक्स्ट आपका, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो ये दिया था सारनाथ के अंदर। नेक्स्ट, पाटलिपुत्र में बुलाई गई प्रथम जैन संगति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे स्थूलभद्र। नेक्स्ट, 1922 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे सी आर दास।
नेक्स्ट, <clears throat> किस शासक ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र में स्थानांतरित की थी? तो ये की थी उदयन ने। नेक्स्ट, बिहार के किसानों ने किस आंदोलन में चौकीदारी कर देने से इनकार कर दिया था? तो ये किया था सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंदर। नेक्स्ट, हिंदू पैट्रियल का संपादक कौन था? तो ये थे हरीश चंद्र मुखर्जी। नेक्स्ट, साम्राज्य के अंतर्गत स्वशासन नामक उद्देश्य को मुस्लिम लीग ने कब स्वीकार किया था? तो ये किया था 1913 के अंदर। नेक्स्ट, अठारह सौ सतानवे के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अमरावती अधिवेशन को किसने तीन दिवसीय तमाशा कहा था? तो ये कहा था अश्विनी कुमार दत्त ने। नेक्स्ट, साइमन कमीशन को किसकी अध्यक्षता में नियुक्त किया गया था? तो ये किया गया था सर जॉन साइमन। नेक्स्ट, 1920 के मध्य में हिंदुस्तानी सेवा दल की शुरुआत किसने की थी? तो ये की थी एन एस हार्डिकर ने। नेक्स्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो ये लगाया था दादा भाई नेहरू जी ने। नेक्स्ट, लेख मैं नास्तिक क्यों हूं किसने लिखा था? तो ये लिखा था भगत सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 462, विश्व प्रसिद्ध मिसोन या माइसोन बोल सकते हैं इसको, मंदिर समूह दक्षिण पूर्व एशिया के किस प्राचीन राज्य की धरोहर है? तो यह है चंपा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मैचिंग का है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक साइड कमीशन और डिस्पैच दिए गए हैं, एक साइड दिए गए हैं गवर्नर जनरल। तो सैडलर कमीशन के टाइम पे गवर्नर जनरल थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड, तो फर्स्ट का फोर्थ हो जाएगा। बी है यहाँ पर हंटर कमीशन, तो हंटर कमीशन के टाइम पे गवर्नर जनरल थे Lord Ripon. Next Raleigh commission, Raleigh commission के टाइम पे लॉर्ड कर्जन गवर्नर जनरल थे। वुड डिस्पैच के टाइम पे लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल थे। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा? ए का फोर, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड और डी का सेकंड। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 464 पर। इनमें से किसने एज ऑफ कंसेप्ट बिल 1891 का विरोध किया था? तो ये किया था बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट, इनमें से कौन सम्राट अकबर के दरबार में चित्रकारी के उस्ताद थे? तो ये थे ख्वाजा अब्दुस समद। नेक्स्ट, सुभाष चंद्र बोस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? फर्स्ट यहाँ पर दिया गया है सी आर दास ने उन्हें नेशनल कॉलेज का प्राचार्य नियुक्त किया था, बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। दूसरा है यहाँ पर सुभाष ने कलकत्ता नगर निगम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में भी काम किया था, ये भी आपकी राइट स्टेटमेंट है। थर्ड आपका कालांतर में वे कलकत्ता नगर निगम के महापौर, महापौर किनको बोलते हैं? नगर के प्रधान चुने गए थे, ठीक है, तो ये भी आपकी राइट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट आता है उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने कांग्रेस में फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया था, ये भी बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। तो सभी स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल राइट हैं, तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर राइट हो जाएगा, A B C and D. Next, Shri Vaishnav संप्रदाय से निम्नलिखित में से कौन संबंधित हैं? तो ये हैं रामानुज। नेक्स्ट, अकबर ने किसको शिष्टमंडल का अंतिम नेतृत्व करने के लिए प्रताप के पास भेजा था ताकि वह शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार कर सके? तो ये भेजा था टोडरमल को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किनके सुझाव पर दयानंद सरस्वती ने सार्वजनिक भाषण में संस्कृत के स्थान पर हिंदी का प्रयोग करना आरंभ किया था? तो ये था केशव चंद्र सेन के सुझाव से। नेक्स्ट, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु का नाम बताइए। तो ये थे ख्वाजा उस्मान हारूनी। नेक्स्ट, इनमें से कौन कीर्तार्जुनीय के रचयिता हैं? तो ये हैं भारवी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थान पर विट्ठल मंदिर स्थित है? तो ये है आपका हम्पी के अंदर। नेक्स्ट, तुलसीदास किस ग्रंथ के रचयिता थे? तो इन्होंने रामचरितमानस की रचना की थी और कवितावली की रचना की थी। तो यहाँ पर फर्स्ट और थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा। Option D is the correct one. Padavali की रचना की थी विद्यापति ने। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ब्रिटिश समिति कब स्थापित हुई थी? तो हुई थी 1889 के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प को चुनिए। फर्स्ट है आपका, जुलाई उन्नीस सौ बावन में जेबी कृपलानी ने किसान मजदूर प्रजा पार्टी का गठन किया था, बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। सेकंड है आपकी, पीसी घोष एवं टी प्रकाशम किसान मजदूर पार्टी से जुड़े हुए थे, ये भी बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। दोनों बिल्कुल राइट स्टेटमेंट हैं, तो इसका राइट आंसर आएगा option C is the right one. Next, British Indian Association के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे राधाकांत देव। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का त्रिपुरी सम्मेलन कब आयोजित हुआ था जिसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष मनोनीत किए गए थे? त्रिपुरी सम्मेलन आपका हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में। नेक्स्ट, प्रसिद्ध चित्रकार नंदलाल बोस किस वर्ष कला भवन, जिसको शांति निकेतन के नाम से भी जाना जाता है, के प्रिंसिपल बने थे? तो बने थे 1922 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 479, आधुनिक युग के प्रसिद्ध चित्रकार राजा रवि वर्मा का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 1848। नेक्स्ट, दस रोजा पत्रिका राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान किसने प्रारंभ की थी? तो ये की थी अब्दुल गफ्फार खान ने। नेक्स्ट, महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित समाचार पत्र का नाम क्या था? तो ये था द इंडियन ओपिनियन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने पूरी बंगाल से लेकर पेशावर तक सड़क ए आजम कहलाई जाने वाली सड़क बनवाई थी? तो ये बनवाई थी शेरशाह सूरी ने। इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? Very very important, Jyotiba Phule. Next, Vinaya Patrika के रचयिता कौन है? तो ये है तुलसीदास। नेक्स्ट, न्याय दर्शन का प्रवर्तक कौन है? तो ये है गौतम। नेक्स्ट, स्यादवाद संबंधित है, ये है जैन धर्म से। नेक्स्ट, अपूर्व का सिद्धांत संबंधित है, तो ये है मीमांसा से। नेक्स्ट आपको बताना है इनमें से कौन सी जोड़ी मुगलकालीन इमारत एवं स्थान दिए गए हैं आपको से सुम्मिलित नहीं है। तो फर्स्ट आपका दिएगा शेरशाह का मकबरा जो कि सासाराम के अंदर है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो बिल्कुल राइट है ये। दूसरा हुमायूं का मकबरा, ये भी काफी बार पूछा जाता है, दिल्ली के अंदर है। सी है आपका जहांगीरी महल बुरहानपुर, ये आपका गलत है, ठीक है, ये कहाँ पर है? आगरा के अंदर, इसका निर्माण अकबर ने करवाया था। बुलंद दरवाजा आपका फतेहपुर सीकरी के अंदर है। बीबी का मकबरा आपका औरंगाबाद के अंदर है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल गलत दिया गया है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी जोड़ी छठवीं से बारहवीं शताब्दी तक दक्षिण भारत का राज्य एवं उसकी राजधानी सुमिलित नहीं है? तो फर्स्ट यहाँ पर दिया गया है पल्लव, पल्लवों की राजधानी थी कांचीपुरम, बिल्कुल सही है। दूसरा यहाँ पर दिया गया है पांड्य, पांड्यों की राजधानी थी मदुरई। तीसरा यहाँ पर दिया गया है चेर, चेर की यहाँ पर दी गई है पुडुचेरी, तो चेरों की राजधानी पुडुचेरी नहीं थी, वंजी थी, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा यहाँ पर। चोलों की राजधानी तंजोर थी, होयसेल की द्वार समुंदर थी, तो ऑप्शन सी यहाँ पर गलत है बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 490, इनमें से कौन सी जोड़ी मुगल एवं मराठा कालीन युद्ध तथा वर्ष सुमिलित नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है। फर्स्ट दिया गया है चौसा का युद्ध, चौसा का युद्ध हुआ था 26 जून पंद्रह को, बिल्कुल राइट है। सेकंड है आपका कन्नौज का युद्ध, कन्नौज का युद्ध हुआ था 17 मई 1540 को, बिल्कुल राइट है। थर्ड आपका दिया गया है हल्दी घाटी का युद्ध, ये हुआ था आपका 18 जून 1576 के अंदर, ना कि 1578, यही गलत है यहाँ पर। खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 को, खेड़ा का युद्ध हुआ था 1707 को, तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, किस वायसराय के काल में सफ़ेद विद्रोह हुआ था? तो ये हुआ था लॉर्ड कैनिंग के काल के अंदर। नेक्स्ट, वेल्लोर का विद्रोह किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? तो ये हुआ था वेल्जली के समय में। नेक्स्ट, फरवरी 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन बने थे? तो ये थे doctor M A Ansari. Next, Mahabharat काल में महा, महानदी का नाम क्या था? तो ये था महानंदा। नेक्स्ट, वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं ऋग्वेद के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्ध का दूसरा नाम था? तो बुद्ध का दूसरा नाम था तथागत, ठीक है, उनका मूल नाम था सिद्धार्थ। नेक्स्ट, बहादुर कलारिन की माची निम्नलिखित में से क्या है? तो ये है प्राचीन स्मारक। नेक्स्ट, किस चोल राजा ने जल सेना प्रारंभ की थी? तो ये की थी राजेंद्र चोल ने। नेक्स्ट, बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्नलिखित में से कौन थी? तो ये थी गुलबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 500, राग गोविंद के रचनाकार कौन है? तो ये है मीराबाई। नेक्स्ट, अद्वैतवाद दर्शन के संस्थापक कौन है? तो ये है शंकराचार्य। नेक्स्ट, अता अली खान किसका नाम था? तो ये था तानसेन का। नेक्स्ट, किशनगढ़ शैली किस कला के लिए प्रसिद्ध है? तो ये है चित्रकला के लिए। नेक्स्ट, निम्नलिखित मगध राजवंशों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित आपको करना है। यहाँ पर आपको चार राजवंश दिए गए हैं, इनको आपको कालक्रमानुसार लगाना है। तो सबसे पहले आया था आपका हर्यक वंश, फोर पहले आएगा, फिर नंदवंश आया था आपका फोर वन, और फिर आया, आया था आपका मौर्य वंश फोर वन थ्री, और फिर आया था आपका शुंग वंश। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Four one three two, option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच सौ पाँच।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है? तो फर्स्ट आपका दिया गया है, उसने नियाबत एक खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, बिल्कुल सही है। दूसरा, उसने इक्तेदारी व्यवस्था का प्रारंभ किया था, ये गलत है आपका, ठीक है। इक्तेदारी व्यवस्था शुरू की गई थी इल्तुतमिश के द्वारा। नेक्स्ट देख लेते हैं, उसने तुर्कान ए चहलगानी का प्रभाव समाप्त किया था, ये भी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट, उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया था, ये भी बिल्कुल राइट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 506 पर। विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? तो भेजा था बुक्का प्रथम ने। नेक्स्ट, मुगल शासक दे रखे हैं और उनके मकबरे का स्थान आपको दिया गया है, इनका आपको मैचिंग करनी है। तो बाबर का मकबरा कहाँ पर है? काबुल के अंदर, पहले का बे आ जाएगा। हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है? दिल्ली के अंदर, तो इसका ए आ जाएगा। अकबर का मकबरा कहाँ पर है? सिकंदरा के अंदर। और जहांगीर का मकबरा है आपका लाहौर के अंदर। तो यहाँ पर option four correct, option B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त हुए? तो ये हुए थे घोड़े के। नेक्स्ट, ऋग्वेद में कितनी ऋचाएं हैं? तो ये हैं 1028। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त किया था? तो ये किया था कुशीनारा के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अशोककालीन अभिलेख खरोष्टी लिपि में है? तो यह है शाहबाज गाड़ी का अभिलेख, यह एक अशोककालीन अभिलेख है जो कि खरोष्टी लिपि के अंदर है। नेक्स्ट, मौखरी शासकों की राजधानी क्या थी? तो ये थी कन्नौज। नेक्स्ट, औरंगजेब के काल में कौन यूरोपीय यात-, यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो यह आया था पीटर मुंडी। नेक्स्ट, किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की थी? तो ये की थी ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे ने। नेक्स्ट, 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को जाना जाता है, तो ये जा-, जाना जाता है मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से। नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? तो ये दी थी बारदोली सत्याग्रह के अंदर। नेक्स्ट, हड़प्पा काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ? तो ये हुआ था दैमाबाद से। नेक्स्ट, अणुव्रत शब्द किस धर्म से जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा हुआ है जैन धर्म से। नेक्स्ट, यहाँ पर आपको गुप्त वंश के निम्नलिखित शासक दिए गए हैं, उनको आपको क्रम में लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आए थे आपके चंद्रगुप्त प्रथम, फिर आए समुद्रगुप्त, फिर आए चंद्रगुप्त द्वितीय, और फिर आए कुमारगुप्त, और फिर आए स्कंदगुप्त। तो first, second, third, fourth, fifth, इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन ई, ठीक है। नेक्स्ट, मथुरा की शिल्पकला के लिए किस पत्थर का प्रयोग होता था? तो ये होता था लाल बलुआ पत्थर का। नेक्स्ट, नील क्रांति का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? तो ये किया था दिगंबर विश्वास एवं विष्णुचरण विश्वास ने, ठीक है। तो दोस्तों ये थे हमारे नेक्स्ट 100 क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।